नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP News की खास पेशकश अपना बिहार और मैं हूं आपके साथ सृष्टि बथानी। आइए एक नजर डालते हैं बिहार की खबरों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 30 दिसंबर को नमामि गंगे कार्यक्रम के लिए कोलकाता जा रहे हैं। इसके लिए केंद्र सरकार ने पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी, बिहार के नीतीश कुमार, उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ और अन्य सहित सभी उत्तर और पूर्वी भारतीय राज्यों के मुख्यमंत्रियों को आमंत्रित किया है। लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने वहां नहीं जाने का फैसला किया है और कहा है कि इस कार्यक्रम में वे अपने डिप्टी CM तेजस्वी यादव को भेजेंगे, जिसको लेकर बिहार में राजनीति गर्मा चुकी है और बीजेपी आरोप लगा रही है कि सीएम नीतीश पीएम मोदी से आमना सामना करने से बच रहे हैं। वहीं इस मसले पर नीतीश कुमार ने अपना पक्ष रखते हुए कहा कि कुछ लोग बेवजह की बातें करते रहते हैं। सबको जानना चाहिए कि पिछली बार बैठक में कौन गया था, डिप्टी CM सुशील मोदी तब वही बैठक में गए थे। आज तेजस्वी यादव डिप्टी CM है और विभाग भी उनके पास ही है, इसलिए वो जा रहे हैं। इसमें सवाल खड़ा करने वाली कौन सी बात है। बिहार में साल 2022 में राजनीतिक उथल-पुथल देखने को मिली। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बीजेपी का साथ छोड़कर RJD का दामन थामा और राज्य में महागठबंधन सरकार बनाई। इसी सब के बीच पूर्व डिप्टी CM सुशील मोदी ने दावा किया है कि नया साल 2023 भी बिहार में राजनीतिक उथल-पुथल भरा रहने वाला है। उन्होंने कहा कि 2023 में अगर नीतीश कुमार ने कुर्सी नहीं छोड़ी तो RJD उन्हें हटाकर तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बना देगी। लोकसभा चुनाव को लेकर सियासी दलों के बीच जुबानी जंग अभी से देखने को मिल रही है। बता दें कि जेडीयू नीतीश कुमार को पीएम कैंडिडेट घोषित कर चुकी है और बिहार महागठबंधन ने भी सहमति जताई है। वहीं नीतीश कुमार भी पूरे विपक्ष को एकजुट करने में लगे हुए हैं, लेकिन बीजेपी को ये रास नहीं आ रहा, जिसको लेकर बीजेपी के नेता हर आए दिन नीतीश सरकार पर हमलावर रहते हैं। इसी सबके बीच बीजेपी के वरिष्ठ नेता रविशंकर प्रसाद ने सीएम नीतीश पर तंज कसते हुए कहा कि 2024 के लिए पीएम पद के लिए कोई वैकेंसी नहीं है नीतीश बाबू, और 2025 में बिहार में बीजेपी का मुख्यमंत्री बनेगा। बौद्ध धर्मगुरु दलाई लामा की सिक्योरिटी को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। खुफिया सूचनाओं के बाद उनकी सुरक्षा बढ़ा दी गई है। एक चीनी महिला जासूस से उनकी जान को खतरा बताया जा रहा है। पुलिस चीनी महिला का स्केच जारी कर चुकी है और लगातार उस महिला की तलाश में दबिश दी जा रही है। बता दें कि बौद्ध धर्मगुरु दलाई लामा तीन दिनों के अपने बिहार दौरे पर आ रहे हैं, जहां वो गया में धार्मिक उपदेश देंगे। उनके दौरे को देखते हुए बिहार के गया जिले में कार्यक्रम स्थल के आसपास सुरक्षा बढ़ा दी गई है। बिहार के लोग काफी समय से प्रदूषण से परेशान हैं। सर्दी आने के बाद से ही राज्य में प्रदूषण की मार बढ़ती जा रही है। राज्य की हवा हर आए दिन जहरीली होती जा रही है। केंद्रीय वायु प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड के आंकड़ों के अनुसार राज्य के कई इलाकों में वायु प्रदूषण सूचकांक यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स चिंताजनक है, जो स्वास्थ्य के लिए खतरा है। बता दें कि छपरा की तो औसत वायु गुणवत्ता सूचकांक 423 दर्ज किया गया है। इसके अलावा कई जिलों में AQI 400 के पार पहुंच चुका है। आज के लिए बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए TNP News.